आतंकी की गल्फ्रेंड ने कराई थी सब इंस्पेक्टर इम्तियाज मीर की हत्या आतंकी की गल्फ्रेंड ने देशत गर्दों को दिया सब इंस्पेक्टर का सुराग जेहन में वो यादें अभी भी जिन्दा है जब जाबाज CID के सब इंस्पेक्टर इम्तियाज मीर की बेरहमी से हत्या कर दी गई थी 28 अक्टूबर को आतंकी उने सब इंस्पेक्टर को गोली मार दी थी चौकाने वाला खुलासा ये कि इमतियाज मीर की हत्या की साजिश में दिल्ली से गरफतार आतंकी अंसार उलहक की गल्फेंड भी शामिल थी आतंकी की वो गल्फेंड जो पहले इमतियाज मीर के करीब आई और फिर भरोसे का खून कर दिया दिल्ली से गरफतार हिजबुलातंकी अंसार उलहक ने इमतियाज मीर की हत्या की पूरी साजिश रची समिस्पेक्टर की हत्या के लिए अंसार उलहक ने साईद सैका नाम की अपनी गल्फिन को पूरा प्लान समझाया और कर दी हत्या 28 अक्टूबर को हत्या वाले दिन सईद सैका ने इमतियास से मुलाकात की थी उसी दिन समिस्पेक्टर अपने घर पुलवामा जा रहे थे मीर लंबे अड़ से बाद माता पिता से मिलने वाले थे अंसार के निर्देशों के मताबिक सईद सैका ने मीर को फोन किया और बताया के उसे भी पुलवामा जाना है आतंकियों से मेली धमक्यों के बाद भी मीर ने अपनी दोस्त को कार में बिठा लिया मीर को रत्ती भर भी भनक रही थी कि उनके साथ बैठी लड़की आतंकी अंसार की गल्फरेंड है और वो हत्या की खौफनाग साजिश का हिस्सा है इंत्याज है मीर के मर्डर में अंसार उलहक ने अपनी एक गल्फरेंड को इस्तेमाल किया था इनकी एक फ्रेंड थी साइदा साइक जो साइदा लेड़ी थी वो भी समिस्पेक्टर साब को जानती थी इनको काफी पहले से जानती थी आतंकी की वो गल्फरेंड मीर से जुड़ी पलपल की जानकारी वाया अंसार उल्रजा हिस्बुल आतंकी उद्रग पहुचाती रही हत्या की साज़िश में उस गल्फरेंड ने आतंकीों की गाइड की भूमी का निभाई और देहशतगर्द अपने मकसद में काम्याप हो गए जैसे ही इंतियाज एहमद मीर हुलिया बदलकर गाड़ी से निकल रहे थे तब ही DMA ने उनसे लिफ्ट मागी वह उनकी गाड़ी में बैठी और उसके बाद सैईधा ने सारी जानकारी अंसार को दे दी अनसार ने आतंकियों के माध्यम से इम्तियाज एमन मीर की हत्या करवादी तो इस पूरे मामले में अब पुलिस को तलाश है सईदा की यानि अनसार की गर्फेंट की जिसने इस हत्या की साज़श में जो शामिल थी बहराल पुलिस का कहना है कि कई इंपुट मिले जिसके अधार पर जमो किश्मीर पुलिस से इंपुट शेयर किये जा रहे हैं दिल्ली तक के वीडियोस को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं